दोस्तों, आज आप सुनेंगे sherlock holmes सीरीज की अगली कहानी the adventure of the second stain hindi में। मेरा इरादा था कि the adventure of the Abbey Grange मेरे दोस्त मिस्टर sherlock holmes के उन कारनामों में से आखिरी हो जिनको मैंने आम जनता के लिए प्रकाशित किया है। मेरा ये फैसला इसलिए नहीं था क्योंकि मेरे पास लेखों या केसों की कमी थी, क्योंकि मेरे पास तो ऐसे सैकड़ों केसों के नोट थे जिनका मैंने कभी उल्लेख नहीं किया है, और ना ही ये इस कारण था कि होम्स और उसकी अनूठी गतिविधियों में मेरे पाठकों की रुचि घट गई थी। इसका असली कारण था वो अनिच्छा जो होम्स अपने अनुभवों को छापने के लिए हमेशा दिखाया करता था। जब तक वो असल में पेशेवर प्रैक्टिस में था, उसकी सफलताओं के रिकॉर्ड उसके लिए फिर भी कुछ वैल्यू के थे, लेकिन जब से वो रिटायर हुआ है और ससेक्स डाउन्स में उसने मधुमक्खियों को पालने और उनके बारे में अध्ययन करने में खुद को पूरी तरह से लगा दिया है, तब से वो प्रसिद्धि से बहुत ही घृणा करने लगा है और हमेशा मुझसे अनुरोध करता है कि इस मामले में उसकी इच्छा का सख्ती से पालन किया जाना चाहिए। बड़ी कोशिशों और खुशामद के बाद आखिरकार मैंने उसे राजी किया है कि अब सही समय आ गया है कि the adventure of the second stain को प्रकाशित किया जाना चाहिए। ये वो सबसे महत्वपूर्ण इंटरनेशनल केस था जिसे हल करने के लिए उसे बुलाया गया था। अगर मेरी इस कहानी में कहीं पर कोई विवरण ज़्यादा स्पष्ट नहीं लगता है तो पढ़ने वाले आसानी से समझ जाएंगे कि ऐसा करने का मेरे पास एक उचित कारण है। ये शरद ऋतु में एक मंगलवार की सुबह की बात है। बेकर स्ट्रीट के हमारे कमरे में दो बहुत ही प्रसिद्ध यूरोपीय व्यक्ति हमसे मिलने आए थे। उनमें से एक था कठोर चेहरे, ऊंची नाक, चील जैसी आंखों और बड़े ही प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला लॉर्ड बेलिंजर। ये ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। उसके साथ जो दूसरा आदमी था वो काला और सुरुचिपूर्ण, अधेड़ उम्र का और शरीर और मन से बेहद खूबसूरत सेक्रेटरी ऑफ यूरोपियन अफेयर्स और देश का सबसे उभरता हुआ राजनेता ट्रिलॉनी होप था। वो हमारे सामने सोफे पर कंधे से कंधा मिलाकर बैठे थे और उनके थके हुए और परेशान चेहरों से ये देखना आसान था कि ये कोई बहुत ही महत्वपूर्ण बात थी जो उन्हें यहाँ लेकर आई थी। दोनों बहुत ही परेशान और बेचैन थे। ट्रिलॉनी होप ने बात शुरू करते हुए कहा, जब मुझे अपने नुकसान का पता चला मिस्टर होम्स, जो कि आज सुबह आठ बजे की बात है, तो मैंने तुरंत प्राइम मिनिस्टर को सूचित किया और उनके सुझाव पर ही हम दोनों आपके पास आए हैं। क्या आपने पुलिस को सूचित किया है? होम्स ने पूछा। नहीं सर, प्रधानमंत्री ने बड़े ही त्वरित और निर्णायक तरीके से कहा, जिसके लिए वो प्रसिद्ध थे। हमने ऐसा नहीं किया है और ना ही ये संभव है कि हम ऐसा करने वाले हैं। पुलिस को सूचना देने का मतलब होगा सारी जनता को सूचना देना, और इसी बात से हम खास तौर से बचना चाहते हैं।
और ऐसा क्यों है, सर? होम्स ने पूछा। क्योंकि जिस दस्तावेज का ये मामला है, वो इतने महत्व का है कि अगर वो लीक हो गया तो पूरे यूरोप के सामने बहुत बड़ी मुश्किलें पैदा हो सकती हैं। ये कहना ज्यादा नहीं होगा कि इस मुद्दे पर युद्ध भी शुरू हो सकता है। अगर इस काम को पूरी गोपनीयता के साथ नहीं किया गया तो उसे वापस पाना नामुमकिन है, क्योंकि उसे लेने वालों का उद्देश्य ये है कि उसमें जो लिखा है उसे पब्लिक किया जाना चाहिए। होम्स ने पूरे सम्मान के साथ कहा, मैं समझ सकता हूँ सर। अब मिस्टर ट्रेलॉनी होप, मैं बहुत आभारी होऊँगा यदि आप मुझे पूरी बात विस्तार से बताएँ कि ये दस्तावेज किन परिस्थितियों में गायब हुआ है। इसे बहुत ही कम शब्दों में बयान किया जा सकता है मिस्टर होम्स। ये पत्र एक विदेशी शासक का पत्र था। छह दिन पहले मुझे मिला था। ये इतना महत्वपूर्ण था कि मैंने इसे अपनी तिजोरी में भी कभी नहीं छोड़ा। मैं इसे हर शाम व्हाइट हॉल टेरेस स्थित अपने घर पर लेकर जाता था और इसे अपने बेडरूम में अपनी आँखों के सामने एक बंद डिस्पैच बॉक्स में रखता था। कल रात ये वहीं था, इस बात से मैं पूरी तरह निश्चित हूँ। जब मैं रात के खाने के लिए कपड़े पहन रहा था तो मैंने बॉक्स को खोलकर उसे चेक किया था, वो वहीं पर था। लेकिन आज सुबह वो वहाँ से गायब था। डिस्पैच बॉक्स पूरी रात मेरी ड्रेसिंग टेबल पर शीशे के सामने और मेरी आँखों के सामने रखा हुआ था। मैं ज्यादा गहरी नींद सोने वालों में से नहीं हूँ और ना ही मेरी पत्नी। हम दोनों कसम खाने के लिए तैयार हैं कि रात को कमरे में कोई भी नहीं आया और उसके बावजूद वो कागज वहाँ से गायब है। आपने रात का खाना किस समय खाया था? साढ़े सात बजे। ये आपके सोने जाने से कितनी देर पहले की बात है? खाने के बाद मेरी पत्नी थिएटर गई थी। मैंने उसका इंतजार किया और जब हम हमारे कमरे में गए तब साढ़े ग्यारह बज चुके थे। यानी चार घंटे तक डिस्पैच बॉक्स बिना सुरक्षा के पड़ा रहा। लेकिन सर, घर की नौकरानी, मेरे पर्सनल नौकर और मेरी पत्नी की मेड को छोड़कर किसी को भी उस कमरे में दाखिल होने की अनुमति नहीं है। ये सभी भरोसेमंद नौकर हैं जो कुछ समय से हमारे साथ हैं। इसके अलावा उनमें से कोई भी इस बात को नहीं जान सकता था कि मेरे डिस्पैच बॉक्स में सामान्य सरकारी कागजों से ज्यादा मूल्यवान भी कुछ हो सकता था। उस पत्र के अस्तित्व के बारे में कौन जानता था? मेरे घर में तो कोई नहीं। क्या आपकी पत्नी को पता था? जी नहीं सर, मैंने अपनी पत्नी से तब तक कुछ नहीं कहा था जब तक कि आज सुबह वो गायब नहीं हो गया। प्राइम मिनिस्टर ने भी सहमति में सिर हिलाया। मैं बहुत लंबे समय से जानता हूँ सर कि मिस्टर होप की सार्वजनिक कर्तव्य की भावना कितनी ऊंची है। मुझे उन पर पूरा विश्वास है। क्या ऐसा हो सकता है कि आपकी पत्नी ने अनुमान लगा लिया हो मिस्टर होप? नहीं मिस्टर होम्स, वो अनुमान नहीं लगा सकती थी और ना ही कोई दूसरा अनुमान लगा सकता था। क्या इससे पहले भी आपके घर से कोई दस्तावेज खोए हैं?
बिल्कुल नहीं, सर। इंग्लैंड में और कौन है जो इस पत्र के बारे में जानता था? कैबिनेट के हर सदस्य को कल इसकी सूचना दी गई थी, लेकिन गोपनीयता की प्रतिज्ञा के साथ। और इसके साथ ही मिस्टर प्राइम मिनिस्टर ने खुद अलग से सबको गंभीर चेतावनी भी दी थी कि इस बात को पूरी तरह से गुप्त रखा जाना चाहिए। और जरा मेरा दुर्भाग्य देखिए कि कुछ ही घंटों के बाद ये मेरे हाथ से खो गया। उसका सुंदर चेहरा निराशा की ऐंठन से विकृत हो गया था और वो दोनों हाथों से अपने बालों को नोचने लगा। एक पल के लिए हमें उसमें एक आम इंसान की झलक दिखाई दी। आवेग, निराशा और डर से भरा चेहरा। लेकिन अगले ही पल उसके चेहरे पर वही पुराना अभिजात वर्ग का मुखौटा वापस आ गया और आवाज़ में फिर से वही सख्ती आ गई। मंत्रिमंडल के सदस्यों के अलावा दो या शायद तीन अधिकारी हैं जो पत्र के बारे में जानते हैं। इनके अलावा पूरे इंग्लैंड में और कोई नहीं, मिस्टर होम्स, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ। और विदेश में? होम्स ने पूछा। मेरा मानना है कि इसे लिखने वाले व्यक्ति को छोड़कर विदेश में किसी ने भी इसे नहीं देखा है। मुझे पूरा विश्वास है कि उनके मंत्रियों को इस काम में शामिल नहीं किया गया है। होम्स ने कुछ समय के लिए सारी बातों पर विचार किया और फिर बोला, अब श्रीमान, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ये दस्तावेज़ क्या है और इसके गायब होने के इतने महत्वपूर्ण परिणाम क्यों होने चाहिए? दोनों नेताओं ने एक दूसरे की तरफ़ देखा और फिर प्राइम मिनिस्टर की भौहों पर बल पड़ गए। मिस्टर होम्स, ये लिफाफा हल्के नीले रंग का एक लंबा पतला लिफाफा है। उस पर लाल वैक्स की स्टैंप लगी है, जिस पर हमला करते हुए शेर की तस्वीर बनी है। इसे बड़े बोल्ड अक्षरों में लिखा गया है। होम्स ने अपने उसी सधे स्वर में कहा, देखिए सर, जितने दिलचस्प और ज़रूरी ये विवरण हैं, उतना ही ज़रूरी ये है कि मुझे ये मालूम हो कि वो पत्र असल में है क्या। ये जाने बिना समस्या की जड़ तक पहुँचना मेरे लिए मुश्किल होगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण राजकीय रहस्य है और मुझे डर है कि मैं आपको नहीं बता सकता और ना ही मुझे लगता है कि ऐसा करना ज़रूरी है। यदि आपके बारे में कहा जाता है कि जिन शक्तियों के अधिकारी आप हैं, उनकी सहायता से आप इस लिफाफे को ढूंढ सकते हैं तो ऐसा करके आप अपने देश के हित में काम करेंगे और बदले में जो भी इनाम आप चाहेंगे, वो आपको मिल जाएगा। sherlock holmes एक मुस्कान के साथ खड़ा हो गया। आप दोनों देश के सबसे बिज़ी लोगों में से हैं और मेरे अपने छोटे से तरीके से मैं भी थोड़ा बहुत काम धंधे वाला आदमी हूँ। मुझे इस बात का बहुत खेद है कि मैं इस मामले में आपकी कोई मदद नहीं कर सकता और इस मुलाकात को आगे जारी रखना समय की बर्बादी करना होगा। अपनी गहरी गहरी आँखों में एक तेज, भयंकर चमक के साथ प्राइम मिनिस्टर अपने पैरों पर खड़े हो गए। एक ऐसी चमक जिसके सामने एक पूरी कैबिनेट झुक जाया करती थी।
मैं ऐसी बातों का आदी नहीं हूँ, मिस्टर होम्स। बेहद नाराज़गी भरे स्वर में प्राइम मिनिस्टर ने अपनी बात कहनी शुरू की, लेकिन फिर न जाने क्या सोचकर उन्होंने अपने गुस्से पर काबू पा लिया और फिर से बैठ गए। एक मिनट या उससे कुछ अधिक समय तक हम सब चुपचाप बैठे रहे। फिर आखिरकार उन्होंने कंधे उचका दिए और कहा, मुझे लगता है हमें आपकी शर्तों को स्वीकार करना होगा, मिस्टर होम्स। शायद आप सही कह रहे हैं और जब तक हम आपके ऊपर पूरा यकीन नहीं करते, तब तक आपसे काम करने की अपेक्षा करना हमारे लिए अनुचित होगा। और इसीलिए मैं आपके और आपके सहयोगी डॉक्टर वॉटसन के सम्मान पर भरोसा करते हुए आपको पूरी बात बताता हूँ। लेकिन बदले में मैं आप दोनों से पूरी देशभक्ति और निष्ठा की उम्मीद रखता हूँ, क्योंकि मैं देश के लिए इससे बड़ा दुर्भाग्य नहीं सोच सकता कि ये मामला सामने आए। आप सुरक्षित रूप से हमारे ऊपर भरोसा कर सकते हैं, होम्स ने कहा। देखिए, ये पत्र एक विदेशी शक्ति से आया है, जो देश के हालिया औपनिवेशिक विकास से परेशान है। ये जल्दबाजी में और पूरी तरह से अपनी ज़िम्मेदारी पर लिखा गया है। पूछताछ से हमें पता चला है कि उनके मंत्रियों को इस मामले की कोई जानकारी नहीं है। साथ ही इसे इतने दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से लिखा गया है और इसके कुछ वाक्य इतने भड़काऊ हैं कि अगर ये जनता के सामने आ जाता है तो निस्संदेह इससे देश में बहुत ही खतरनाक स्थिति पैदा हो जाएगी। क्रोध की ऐसी लहर उठेगी मिस्टर होम्स कि मुझे ये कहने में कोई संकोच नहीं है कि इस पत्र के छपने के एक हफ़्ते के अंदर ये देश एक बड़े युद्ध में शामिल हो जाएगा। होम्स ने कागज़ की एक पर्ची पर एक नाम लिखा और उसे प्रधानमंत्री के हाथ में थमा दिया। बिल्कुल, ये वही था और इसी ने वो पत्र लिखा है। ये पत्र जिसका अर्थ हो सकता है कई हज़ार करोड़ पाउंड का खर्चा और साथ ही लाखों लोगों की ज़िंदगी, और वही पत्र हमारे हाथ से गायब हो चुका है। क्या आपने उन्हें इस बात की सूचना भेज दी है जहाँ से ये पत्र आया है? जी हाँ सर, उन्हें एक साइफर टेलीग्राम भेज दिया गया है। क्या वो चाहते हैं कि यह पत्र दुनिया के सामने आए? नहीं सर, हमारे पास ये मानने के मज़बूत कारण हैं कि वो पहले से ही समझते हैं कि उन्होंने बहुत ही अविवेकपूर्ण और जल्दबाजी वाले तरीके से काम किया है। अगर ये पत्र सामने आता है तो ये उनके और उनके देश के लिए उससे भी बड़ा झटका होगा जितना हमारे लिए। अगर आप दोनों ही नहीं चाहते कि ये पत्र सामने आए तो कोई और इसे चुराने या प्रकाशित करने की इच्छा क्यों करेगा? होम्स ने पूछा।
ये ऊँची इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से जुड़ा मामला है, मिस्टर होम्स। अगर आप यूरोपीय स्थिति पर विचार करें तो आपको मकसद को समझने में कोई मुश्किल नहीं होगी। इस समय जो हालात हैं, उनमें पूरा यूरोप जैसे एक हथियारबंद कैंप में बदल चुका है। एक दोहरी लीग है जो सैन्य शक्ति का उचित संतुलन बनाती है। ग्रेट ब्रिटेन इसके ऊपर कंट्रोल रखता है। अगर ब्रिटेन को एक संघ के साथ युद्ध में धकेल दिया गया तो इससे ये बात पक्की हो जाएगी कि दूसरा संघ सर्वोच्च पद पर आ जाएगा, चाहे वो युद्ध में शामिल हो या नहीं। आप मेरी बात समझे? जी हाँ, मैं आपका मतलब साफ साफ समझ रहा हूँ। इस शासक के शत्रुओं का हित इस बात में है कि वो इस पत्र को लोगों के सामने लाएँ ताकि उनके और हमारे देश के बीच एक दरार पैदा हो जाए। यही बात है ना? जी हाँ मिस्टर होम्स, बिल्कुल ठीक यही बात है। और अगर ये दस्तावेज किसी शत्रु के हाथ में पड़ जाए तो इसे किसके पास भेजा जाएगा? यूरोप के किसी भी बड़े चांसलर को। हो सकता है अब तक इसे भेज भी दिया गया हो और ये रास्ते में कहीं पर हो। अब मिस्टर होम्स, मैंने आपको सारी बातें बता दी हैं, तो बताइए आपकी इस बारे में क्या राय है? होम्स ने बड़े ही दुख से सिर हिलाया और बोला, सर, आपके ख्याल से अगर ये दस्तावेज बरामद नहीं हो पाता है तो युद्ध जरूर होगा? हाँ, मेरे ख्याल से तो ऐसी ही संभावना है, प्राइम मिनिस्टर ने कहा। तो फिर सर, युद्ध के लिए तैयार हो जाइए। ये आप क्या कह रहे हैं मिस्टर होम्स? जरा तथ्यों पर विचार कीजिए सर। ये बात समझ से बाहर है कि इसे रात के साढ़े ग्यारह बजे के बाद लिया गया होगा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मिस्टर होप और उनकी पत्नी दोनों उस घंटे से लेकर सुबह तक अपने कमरे में ही थे। तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि कल शाम साढ़े सात और साढ़े ग्यारह के बीच इसे वहाँ से गायब किया गया है, क्योंकि जिसने भी इसे लिया है वो स्पष्ट रूप से जानता था कि ये वहाँ पर था और स्वाभाविक रूप से वो जल्दी से जल्दी इसे वहाँ से उड़ाने की कोशिश करता। अब आप ये देखिए कि यदि उस समय इतने महत्व के किसी दस्तावेज को उठाया गया है तो अब वो कहाँ हो सकता है। कोई भी आदमी इसे अपने पास तो रखेगा नहीं, वो तेजी से इसे उन लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करेगा जिन्हें इसकी जरूरत है। क्या हमारे पास इतना समय है कि हम उससे आगे निकल जाएँ या उसका पता भी लगा पाएँ? हालाँकि मैं अपनी तरफ से कोई भी कसर नहीं छोड़ूँगा, लेकिन फिर भी आप इस बात के लिए भी तैयार रहें कि हो सकता है मामला हमारे हाथ से निकल चुका हो।
जैसा कि मिस्टर होप ने मुझे बताया कि उनका कमरा दूसरी मंजिल पर है और बाहर से या घर के भीतर से कोई भी छिपकर ऊपर नहीं जा सकता है तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि ये घर का ही कोई आदमी है जिसने इसे लिया है। अब हमें ये सोचना है कि चोर इसे किसके पास लेकर जाएगा। कई अंतर्राष्ट्रीय जासूसों और गुप्त एजेंट्स में से किसी एक के पास। इनके नाम मेरे लिए काफ़ी परिचित हैं। इनमें से तीन ऐसे हैं जिन्हें इस पेशे का मुखिया कहा जा सकता है। मैं उन्हीं से अपनी जाँच शुरू करूँगा और ये पता लगाऊँगा कि ये तीनों अपने ठिकाने पर मौजूद हैं या नहीं। अगर इनमें से कोई भी लापता है, खासकर वो कल रात से लापता है तो हमें इस बात का एक मज़बूत संकेत मिल सकता है कि वो दस्तावेज़ किसके पास गया होगा। मिस्टर होप ने कुछ सोचते हुए पूछा, लेकिन ये ज़रूरी थोड़ा ही है कि वो अपने ठिकाने से गायब ही हो। वो लंदन में एक दूतावास के पास पत्र को ले जाएगा और काम खत्म। होम्स ने सिर हिलाते हुए कहा, मुझे ऐसा नहीं लगता, मिस्टर होप। ये एजेंट स्वतंत्र रूप से काम करते हैं और दूतावासों के साथ उनके संबंध अक्सर तनावपूर्ण होते हैं। प्रधानमंत्री ने सहमति जताते हुए कहा, मेरे ख्याल से आप सही कह रहे हैं, मिस्टर होम्स। अगर उसके पास हेडक्वार्टर के लिए इतना कीमती पुरस्कार होगा तो वो ज़रूर उसे अपने हाथों से ही लेकर जाएगा। मुझे लगता है कि आपका काम करने का तरीका बहुत ही उम्दा है। आपके हाथों में इस काम को सौंप कर अब मैं थोड़ा निश्चिंत हो सकता हूँ। अब हमें चलना चाहिए। चलो होप। इतना कहकर दोनों नेता कमरे से बाहर चले गए। उनके जाने के बाद होम्स ने अपना पाइप जलाया और कुछ समय के लिए गहरे विचारों में खोया बैठा रहा। मैंने सुबह का अखबार खोल लिया और एक सनसनीखेज अपराध की खबर पढ़ने लगा। तभी अचानक होम्स ज़ोर से चिल्लाया, अपने पैरों पर उछलकर खड़ा हुआ और उसने अपना पाइप मेंटल पीस पर रख दिया। फिर बड़े ही जोश भरे स्वर में बोला, हाँ, इस तक पहुँचने का इससे बेहतर और कोई तरीका नहीं है। स्थिति निराशाजनक है, लेकिन असंभव नहीं है। अगर हम ये सुनिश्चित कर सकें कि उनमें से किसने इसे लिया है तो हम कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि ये संभव है कि ये अभी तक उसके हाथ से निकला नहीं हो। आखिर इन लोगों को पैसा चाहिए और मेरे पीछे तो पूरा ब्रिटिश खजाना है। अगर ये बाज़ार में है तो मैं इसे खरीदूँगा। ये भी तो हो सकता है कि चोर ये देखने के लिए इसे कुछ टाइम तक रोक कर रखे कि खरीदार कितनी ऊँची बोलियाँ लगाते हैं। सिर्फ़ वही तीन हैं जो इतना बड़ा खेल खेलने में समर्थ हैं, ओबरस्टीन, लारोथियर और एडवर्डो लुकास। मैं तीनों को चेक करता हूँ। उसकी ये बात सुनकर मैंने अखबार पर एक नज़र डाली और उससे पूछा, क्या ये गोडोल्फिन स्ट्रीट वाला एडवर्डो लुकास है?
हाँ। तो वो तुम्हें नहीं मिलने वाला। क्यों? क्यों नहीं? होम्स ने पूछा। उसकी कल रात उसके घर में हत्या कर दी गई है। होम्स ने हैरानी से मेरी तरफ़ देखा और फिर मेरे हाथ से कागज़ छीन लिया। ये वही पैराग्राफ था जिसे मैं पढ़ रहा था। खबर इस प्रकार थी। वेस्टमिंस्टर में हत्या, रहस्यमय अपराध जो कल रात 16 गोडॉल्फिन स्ट्रीट में किया गया। ये 18वीं शताब्दी के घरों की पुराने जमाने की और एकांत पंक्तियों में से एक है। इस छोटी लेकिन चुनिंदा हवेली में कुछ सालों से मिस्टर एडवर्डो लुकास का निवास है। वे अपने आकर्षक व्यक्तित्व के कारण समाज में प्रसिद्ध हैं और उनकी देश में अच्छी खासी प्रतिष्ठा है। वो अविवाहित व्यक्ति हैं जिनकी उम्र करीब चौंतीस वर्ष है और उनके घर पर उनके साथ रहने वालों में उनके घर की केयरटेकर मिसेस प्रिंगल और उनका नौकर मिट्टन शामिल हैं। मिस्टर लुकास जल्दी सोने चले जाते हैं और घर की ऊपरी मंजिल पर सोते हैं। उनका नौकर कल शाम हैमरस्मिथ में अपने एक दोस्त से मिलने गया हुआ था। दस बजे के करीब वो घर पर वापस आया। उस दौरान जो हुआ वो अभी तक सामने नहीं आया है, लेकिन सवा बारह बजे पुलिस कांस्टेबल बैरेट ने गोडॉल्फिन स्ट्रीट से गुजरते हुए देखा कि सोलह नंबर मकान का दरवाज़ा खुला हुआ था। उसने दस्तक दी, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। सामने के कमरे में एक रोशनी को देखकर वो आगे बढ़ा और उसने फिर से दस्तक दी, लेकिन इस बार भी कोई जवाब नहीं आया। वो धक्का देकर दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। कमरा पूरी तरह से अस्त व्यस्त था। सारा फर्नीचर एक तरफ़ पड़ा हुआ था और एक कुर्सी कमरे के बीचों बीच अपनी पीठ के बल पड़ी थी। इसी कुर्सी के पास उसके एक पैर को पकड़े हुए मिस्टर लूकास फर्श पर पड़े हुए थे। उनके दिल में छुरा घोंपा गया था और शायद उनकी तुरंत मृत्यु हो गई होगी। जिस चाकू से अपराध किया गया, वो एक घुमावदार भारतीय खंजर था, जिसे ओरिएंटल हथियारों की एक ट्रॉफी से लिया गया था, जो दीवार पर टंगी हुई थी। हत्या का मकसद शायद डकैती नहीं था, क्योंकि कमरे से कोई भी कीमती सामान गायब नहीं है। पुलिस की तहकीकात जारी है। इसे पढ़कर होम्स कुछ देर के लिए चुप हो गया। फिर उसने कहा, तुम्हें इससे क्या समझ में आता है, वॉटसन? ये एक बड़ा ही अजीब संयोग है, मैंने कहा। संयोग तो नहीं लगता। ये उन तीनों आदमियों में से एक है, जिन्हें हमने इस नाटक के संभावित अभिनेताओं के रूप में नामित किया था। और ठीक उसी समय उसकी हत्या हो जाती है, जब हम जानते हैं कि वो नाटक चालू था। ये सिर्फ़ एक संयोग नहीं हो सकता। ये दोनों घटनाएँ पक्के तौर पर एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, वॉटसन। हमें बस वो कनेक्शन खोजना है। लेकिन अब तक तो ये सारा मामला पुलिस की जानकारी में आ चुका होगा, मैंने कहा।
बिल्कुल भी नहीं। उन्होंने वो सब देखा होगा जो उन्हें गोडॉल्फिन स्ट्रीट के घर पर दिखाई दिया होगा। वे व्हाइट हॉल टेरेस के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं और ना ही जान पाएँगे। उस घटना के बारे में सिर्फ हम दोनों जानते हैं और इसीलिए सिर्फ हम ही उनके बीच का संबंध पता लगा सकते हैं। एक और बात भी है जो मेरे इस शक की पुष्टि करती है कि वो पत्र लूकास ने ही लिया है। Godolphin street White Hall Terrace से कुछ ही मिनट की पैदल दूरी पर है। बाकी दोनों गुप्त एजेंट जिनका नाम मैंने सोचा था, वे वहाँ से काफी दूरी पर रहते हैं। इसीलिए लूकास के लिए सचिव के घर से संबंध स्थापित करना या वहाँ से संदेश प्राप्त करना काफी ज्यादा आसान था।
तभी मिसेस हडसन अपनी प्लेट में एक कार्ड लेकर वहाँ आई। होम्स ने कार्ड पर एक नज़र डाली, अपनी भौहें उठाईं और उस कार्ड को मेरे हाथ में थमा दिया। उस पर लिखा था, लेडी हिल्डा ट्रेलॉनी होप। और एक पल के बाद ही हमारा मामूली सा अपार्टमेंट, जो उस सुबह पहले ही इतना प्रतिष्ठित बनाया जा चुका था, लंदन की सबसे प्यारी महिला के आने से और भी ज्यादा सम्मानित हो गया। मैंने अक्सर ड्यूक ऑफ बेलमिंस्टर की सबसे छोटी बेटे की सुंदरता के बारे में काफी कुछ सुन रखा था, लेकिन अपने सामने उसे देखकर मैं मूर्ति की तरह खड़ा रह गया। वो इतनी आकर्षक, इतनी गरिमामय और खूबसूरत थी कि शब्दों में उसका वर्णन किया ही नहीं जा सकता था। लेकिन फिलहाल उसके सौंदर्य पर जैसे तनाव और चिंता का ग्रहण लगा हुआ था। गुलाबी गाल भावनाओं से पीले पड़े हुए थे, आंखों की चमक में जैसे बुखार का तेज था और खुद पर नियंत्रण रखने के प्रयास में उसके जबड़े भींचे हुए थे। उसने आते ही सीधा सवाल किया, क्या मेरे पति यहाँ आए थे मिस्टर होम्स? जी हाँ मैम, वो यहाँ आए थे। देखिए मिस्टर होम्स, मैं आपसे विनती करती हूँ कि आप उनको ये ना बताएं कि मैं यहाँ आई हूँ। आप मुझे बहुत नाजुक स्थिति में डाल रही हैं मैडम। प्लीज बैठ जाइए और मुझे बताइए कि आप क्या चाहती हैं, लेकिन मैं बिना शर्त कोई वादा नहीं करूंगा। होम्स ने उसे सामने पड़ी कुर्सी पर बैठने का इशारा किया, लेकिन वो खिड़की के सामने रखी एक दूसरी कुर्सी पर जाकर बैठ गई। उसने अपनी बात कहनी शुरू की। देखिए मिस्टर होम्स, मैं इस उम्मीद में आपसे पूरी तरह खुलकर बात करूंगी कि बदले में आप भी मुझसे पूरी तरह खुलकर बात करें। मेरे और मेरे पति के बीच सिर्फ एक बात को छोड़कर बाकी सभी मामलों में एक दूसरे के ऊपर पूरा भरोसा है, और वो अकेला मामला है राजनीति। इस बात पर उनके होंठ पूरी तरह से बंद हो जाते हैं। वो मुझे कभी उसके बारे में कुछ नहीं बताते। मुझे पता है कि कल रात हमारे घर में एक बहुत ही शर्मनाक घटना हुई है। एक कागज जो बहुत महत्वपूर्ण था वो गायब हो गया है, लेकिन मामला राजनीतिक होने के कारण मेरे पति ने मुझे अपने विश्वास में लेने से इनकार कर दिया है।
अब मैं आपको कहती हूँ कि ये बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी कि मुझे इस बात को अच्छी तरह से समझना चाहिए। अगर उन दोनों नेताओं को छोड़ दें तो सिर्फ आप ही हैं जो सारे तथ्य सही सही जानते हैं, और इसीलिए मैं आपके पास आई हूँ मिस्टर होम्स कि आप मुझे बताएं कि असल में क्या हुआ है और इन सब का नतीजा क्या होगा। आप मुझे कृपा करके पूरी बात बताइए और अपने मुवक्किल के हितों के लिए अगर आप चुप रहने की कोशिश करें तो उसके लिए मैं आपको पहले ही बता दूं कि मुझे अपने पूरे विश्वास में ले लेना आपकी अपने क्लाइंट के प्रति सबसे अच्छी सेवा होगी। वो कौन सा कागज था जो चोरी हुआ है? देखिए मैम, जो आप मुझसे पूछ रही हैं वो मैं आपको नहीं बता सकता। वो औरत दुख से कराह उठी और उसने अपना चेहरा अपने हाथों में छिपा लिया। होम्स ने आगे कहा, अगर आपका पति आपको इस मामले में अंधेरे में रखना बेहतर समझता है तो फिर मेरे लिए ये बात सही कैसे हो सकती है जिसने पेशेवर गोपनीयता की शपथ ले रखी है? आपका मुझसे ये सवाल पूछना बिल्कुल भी उचित नहीं है। आपको ये सवाल अपने पति से ही पूछना चाहिए। मैंने अपने पति से पहले ही पूछा है, लेकिन उसने मुझे कुछ नहीं बताया। आखिरी विकल्प के रूप में मैं आपके पास आई हूं, लेकिन मैं देख रही हूं कि आपका भी ऐसा कोई इरादा नहीं है। अच्छा, आप एक काम कीजिए मिस्टर होम्स, आप मुझ पर बहुत बड़ा एहसान करेंगे यदि आप मुझे सिर्फ एक बात के बारे में बता दें। और वो एक बात क्या है मैम? क्या इस घटना से मेरे पति के राजनीतिक कैरियर को नुकसान होने की संभावना है? जी हाँ मैम, जब तक ये सारा मामला ठीक से सुलटाया नहीं जाता है तब तक इसका निश्चित रूप से एक बहुत ही बुरा प्रभाव हो सकता है। ओह! औरत ने तेजी से एक सांस ली, जैसे उसकी सारी शंकाओं का समाधान हो गया हो। एक और सवाल मिस्टर होम्स, कागज के गायब हो जाने पर मेरे पति का जो रिएक्शन था उससे मैं समझ गई थी कि इस दस्तावेज के नुकसान से बहुत भयानक सार्वजनिक परिणाम पैदा हो सकते हैं। क्या आप मुझे बताएंगे कि वो परिणाम किस तरह के हो सकते हैं? नहीं मैम, आप फिर से उससे ज्यादा पूछ रही हैं जितना मैं आपको बता सकता हूं। ठीक है, फिर मैं आपका और समय बर्बाद नहीं करूंगी। और मुझे यकीन है कि आप मेरे बारे में बुरा नहीं सोचेंगे मिस्टर होम्स, क्योंकि मैं अपने पति की चिंताओं को शेयर करना चाहती हूं, यहां तक कि चाहे इसके लिए मुझे उनकी इच्छा के खिलाफ ही क्यों न जाना पड़े। मैं एक बार फिर से विनती करती हूं कि आप मेरे यहां आने के बारे में उन्हें कुछ ना बताएं। इतना कहकर वो चली गई। उसके जाने के बाद होम्स ने कहा, ये लेडी का खेल क्या है? वो असल में चाहती क्या है? जैसा कि उसने कहा, वो अपने पति के लिए चिंतित है, मैंने कहा।
जरा उसके हाव भाव के बारे में सोचो वॉटसन। उसका बात करने का ढंग, उसकी दबी हुई उत्तेजना, उसकी बेचैनी, सवाल पूछने की उसकी दृढ़ता। याद रखो कि वो एक ऐसे वर्ग जो लोग अपनी भावनाओं को हल्के में नहीं दिखाते। उस ईमानदारी को भी याद रखो जिसके साथ उसने हमें आश्वासन दिया था कि ये बात उसके पति के लिए सबसे अच्छी होगी कि उसकी पत्नी को सारी बातों के बारे में पता हो। इस सबसे उसका मतलब क्या था? और तुमने इस बात पर ध्यान दिया वॉटसन कि कैसे उसने अपनी पीठ पर रोशनी रखने के लिए पीछे दूर रखी हुई कुर्सी चुनी, न कि पास वाली। वो नहीं चाहती थी कि हम उसके चेहरे के भावों को पढ़ें। औरतों के इरादे भी कितने अस्पष्ट होते हैं। उनकी छोटी से छोटी हरकत का भी बहुत गहरा मतलब हो सकता है और उनकी बड़ी से बड़ी हरकत भी बहुत मामूली चीज पर निर्भर हो सकती है। खैर, जो भी हो, अब मैं चलता हूं वॉटसन। आज की सुबह मैं स्कॉटलैंड यार्ड के अपने दोस्तों के साथ गोडोल्फिन स्ट्रीट पर बिताऊंगा। मुझे लगता है कि एडवर्डो लूकास के पास ही हमारी समस्या का हल निहित है। हालांकि मुझे ये स्वीकार करना होगा कि मुझे इस बात का जरा भी आभास नहीं है कि ये किस तरह से हो सकता है। सारे तथ्यों को जानने से पहले कोई थ्योरी बनाना एक बड़ी गलती होगी। अब मैं चलता हूं। अगर कोई नया मिलने वाला आए तो जरा चौकन्ने रहना वॉटसन। अगर हो सका तो दोपहर के खाने तक मैं वापस आ जाऊंगा। उस पूरे दिन और उसके अगले दिन होम्स किसी मौनी बाबा की तरह पूरी तरह से मौन धारण किए रहा। कभी वो अंदर जाता, कभी बाहर जाता, कभी घंटों तक पाइप पीता रहता, कभी वायलिन पर कुछ बजाने लगता, कभी विचारों में खो जाता और कभी अचानक उठकर कुछ खाने बैठ जाता। बड़ी मुश्किल से उसने उन सवालों का जवाब दिया जो मैंने उससे पूछे थे। मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा था कि चीजें उसकी खोज के साथ ठीक से नहीं चल रही थीं। उसने जांच के बारे में एक भी शब्द नहीं कहा और मुझे सिर्फ अखबारों से पता चला कि मृतक के नौकर जॉन मिटन को पहले गिरफ्तार करके फिर उसे छोड़ दिया गया था। पुलिस ने कहा था कि यह कत्ल था, लेकिन कातिल का उद्देश्य उन्हें समझ में नहीं आया था। मरने वाले का पूरा कमरा कीमती वस्तुओं से भरा हुआ था, लेकिन कोई भी चीज ली नहीं गई थी। मृतक के कागजातों के साथ भी कोई छेड़छाड़ नहीं की गई थी। मृतक की सारी चीजों की जांच करने के बाद ये पाया गया था कि वो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बहुत ही दिलचस्पी रखने वाला, एक उल्लेखनीय भाषा जानकार और पत्र लिखने वाला था। उसके कई देशों के प्रमुख राजनेताओं के साथ घनिष्ठ संबंध थे, लेकिन उसकी दराजों में भरे दस्तावेजों में सनसनीखेज कुछ भी नहीं मिला। कई औरतें उसकी परिचित थीं, कुछ दोस्त भी थीं, लेकिन ऐसी कोई नहीं थी जिससे वो प्यार करता हो। उसकी आदतें काफी नियमित थीं और उसका आचरण भी भला था। उसकी मौत पूरी तरह से एक रहस्य थी और ऐसा लग रहा था कि शायद ये राज राज ही रहने वाला है।
जहाँ तक उसके नौकर जॉन मिटन की गिरफ्तारी का सवाल है, वो बस इसलिए की गई थी क्योंकि पुलिस को और कुछ मिल नहीं रहा था, लेकिन नौकर के खिलाफ केस बनाया नहीं जा सका। वो उस रात हैमरस्मिथ में अपने दोस्तों से मिलने गया था। उसकी एलिबाई सच साबित हुई थी। जिस समय वो हैमरस्मिथ से चला था, उसके हिसाब से वो कत्ल के टाइम से पहले घर पहुँच तो सकता था, लेकिन उसके बयान के अनुसार वो उस दिन पैदल वापस आया था और उस रात की सुंदरता को देखते हुए इस बात की काफी संभावना दिखाई दे रही थी। वो असल में रात के बारह बजे आया था और इस अप्रत्याशित दुर्घटना से बहुत ही बुरी तरह से प्रभावित हुआ था। उसके अपने मालिक के साथ हमेशा से काफी अच्छे संबंध रहे थे। मरे हुए आदमी की कई चीजें, खास करके रेजर का एक छोटा सा केस, वो नौकर के बक्से में पाई गई थी, लेकिन नौकर ने बताया कि वे उसके मालिक ने उसे उपहार के रूप में दिए थे और हाउसकीपर ने भी इस बात की पुष्टि की थी। मिटन लूकास की नौकरी में तीन साल से था। ये बात ध्यान देने लायक थी कि लूकास मिटन को अपने साथ महाद्वीप पर कभी नहीं ले गया था। वो कभी-कभी तीन महीने तक के लिए पेरिस चला जाता था, लेकिन मिटन को हमेशा गोडोल्फिन स्ट्रीट पर ही छोड़कर जाता था। जहाँ तक नौकरानी का सवाल है, वो घर पर मौजूद तो थी, लेकिन अपराध की रात को उसने कोई आवाजें नहीं सुनी थी। तीन दिनों तक मैं इस रहस्य के बारे में ये सारी जानकारी अखबारों से ही पाता रहा। अगर होम्स इससे ज्यादा कुछ जानता भी था तो उसने उसे अपने तक ही सीमित रखा, लेकिन जैसा कि उसने मुझे बताया कि इंस्पेक्टर लेस्ट्रेड ने उसे इस केस में अपने विश्वास में ले लिया था और मुझे पता था कि वो उसके साथ लगातार संपर्क में था। चौथे दिन पेरिस से एक लंबा टेलीग्राम आया, जिसे देखकर लगा कि अब ये पूरा रहस्य हल हो गया है। डेली टेलीग्राफ अखबार में लिखा गया था, पेरिस की पुलिस द्वारा अभी-अभी एक खोज की गई है जो उस पर्दे को उठाती है जो मिस्टर एडवर्डो लूकास के दुखद अंत के इर्द-गिर्द लटका हुआ था। हमारे पाठकों को याद होगा कि पिछले सोमवार की रात को वेस्टमिंस्टर के गोडोल्फिन स्ट्रीट में उनकी मौत हो गई थी। मृतक को उनके कमरे में छुरा घोंपा गया था। उनके नौकर पर शक किया गया था, लेकिन उसके पास एक ठोस एलिबाई होने से वो छूट गया था। कल रू ऑस्टरलिट्ज में एक छोटे से विला में रहने वाली एक महिला, जिसकी पहचान मैडम हेनरी फर्ने के नाम से की गई है, उसके नौकरों ने अधिकारियों को उसके पागल होने की सूचना दी। जाँच से पता चला कि वाकई उस महिला के अंदर एक खतरनाक और स्थायी रूप का उन्माद विकसित हुआ था। पूछताछ करने पर पुलिस को पता चला है कि हेनरी फोर्ने पिछले मंगलवार को ही लंदन की यात्रा से लौटा था और इस बात के पक्के सबूत मिले हैं कि वेस्टमिंस्टर में हुए अपराध से उनका कोई ना कोई संबंध जरूर है। तस्वीरों के मिलान से निर्णायक रूप से ये साबित हो गया है कि मिस्टर हेनरी फोर्ने और एडवर्डो लूकास असल में एक ही व्यक्ति थे और ये भी कि मृतक किसी कारण से लंदन और पेरिस में दो नामों से दोहरा जीवन बिता रहा था।
मैडम फोरने क्रियोल मूल की हैं और काफ़ी गुस्सैल किस्म की औरत हैं। पहले भी उनके ऊपर इस तरह के दौरे पड़ते रहे हैं, जो बढ़कर पागलपन की हद तक पहुँच जाया करते थे। ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ऐसे ही किसी पागलपन के दौरान उसने वो भयानक अपराध किया, जिससे पूरे लंदन में ऐसी सनसनी फैल गई थी। सोमवार की रात को उसकी हरकतों के बारे में अभी तक कुछ पता नहीं चला है, लेकिन ये निश्चित है कि ठीक उसके जैसे हुलिये वाली एक औरत ने मंगलवार की सुबह चेरिंग क्रॉस स्टेशन पर अपने जंगलीपन भरे व्यवहार से बहुत सारे लोगों का ध्यान आकर्षित किया था। इसलिए ऐसा लगता है कि ये अपराध या तो उस महिला ने पागल होने के बाद किया या फिर अपराध करने के असर से वो औरत पागल हो गई। फिलहाल वो बीती हुई बातों का कोई भी सही लेखा जोखा नहीं दे पा रही है और डॉक्टरों को उसके ठीक होने की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही है। इस बात के भी सबूत मिले हैं कि एक औरत जो शायद मैडम फोरने ही थी, सोमवार की रात कुछ घंटों तक गोडोल्फिन स्ट्रीट वाले घर पर नजर रखे हुए थी। होम्स उस वक्त नाश्ता कर रहा था जब मैंने उसे ये पूरा वृत्तांत पढ़कर सुनाया। मैंने उससे पूछा, तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है होम्स? माय डियर वॉटसन, अगर मैंने पिछले तीन दिनों में तुम्हें कुछ भी नहीं बताया है तो वो इसलिए है क्योंकि बताने के लिए कुछ है ही नहीं। और पेरिस की यह रिपोर्ट भी हमारी कोई खास मदद नहीं कर रही है। हमारा असली काम है उस दस्तावेज का पता लगाना और यूरोप को तबाही से बचाना। लूकास की मौत तो इस सारे किस्से की एक छोटी सी कड़ी है सिर्फ। एक बहुत ही मामूली सी घटना। पिछले तीन दिनों में सिर्फ एक महत्वपूर्ण बात हुई है और वो ये है कि कुछ भी नहीं हुआ है। यानी उस कागज के गायब हो जाने का कोई खराब परिणाम अभी तक हमारे सामने नहीं आया है। मुझे सरकार से करीब करीब हर घंटे रिपोर्ट मिल रही है और ये बात निश्चित है कि पूरे यूरोप में कहीं पर भी कोई परेशानी अभी तक पैदा नहीं हुई है। अब इस बात को समझो वॉटसन, अगर ये पत्र लीक हो चुका होता तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जरूर हुआ होता। इसका सीधा सा मतलब है कि अभी ये पत्र गलत हाथों में नहीं पड़ा है। लेकिन सवाल ये है कि अगर वो गलत हाथों में नहीं पड़ा है तो फिर वो हो कहाँ सकता है? वो फिलहाल किसके पास है? इसे सामने क्यों नहीं लाया गया है? और यही सवाल मेरे दिमाग में हथौड़े की तरह बजता रहता है। क्या ये सिर्फ एक संयोग था कि लूकास का कत्ल उसी रात हुआ जब यह पत्र गायब हुआ था? क्या वो पत्र कभी उसके पास पहुंचा था? अगर पहुंचा था तो ये उसके कागजातों में मिला क्यों नहीं? क्या उसकी पागल बीवी उसे अपने साथ ले गई?
अगर हाँ तो क्या वो पेरिस में उसके घर में है? फ्रांसीसी पुलिस के संदेह को जगाए बिना मैं भला उसे कैसे खोज सकता हूँ? ये ऐसा मामला है वॉटसन, जहाँ पर कानून भी हमारे लिए उतना ही खतरनाक है जितना कि अपराधी। हर कोई हमारे खिलाफ है और फिर भी दांव पर जो कुछ लगा है वो बहुत बड़ा है। अगर मैं इस केस को हल कर लेता हूँ तो निश्चित रूप से ये मेरे कैरियर का सबसे शानदार केस होगा। तभी नौकर ने एक नोट लाकर दिया और उसे देखते ही होम्स अपनी कुर्सी से उछलकर खड़ा हो गया। आहा, मोर्चे से नई खबर आई है। लगता है लेस्ट्रेड को कुछ अच्छा मसाला मिला है। जल्दी से अपना हैट पहनो वॉटसन, और हम वेस्टमिंस्टर चलेंगे। क्राइम सीन पर यह मेरी पहली यात्रा थी। ये एक ऊँचा अंधेरा सा घर था। सामने की खिड़की पर हमें लेस्ट्रेड नज़र आया और जब एक बड़े से डील डॉल वाले कांस्टेबल ने दरवाज़ा खोला और हमें अंदर जाने दिया तो उसने बड़ी ही गर्मजोशी से हमारा स्वागत किया। फिर वो हमें उस कमरे में ले गया जहाँ पर अपराध किया गया था, लेकिन अब वहाँ पर उसका कोई निशान नहीं था, सिवाय कालीन पर पड़े एक बदसूरत टेढ़े मेढ़े दाग के। ये कालीन कमरे के बीचों बीच फर्श पर बिछा था, जिसके चारों तरफ़ पॉलिश किए गए चौकोर ब्लॉकों का सुंदर लकड़ी का फर्श था। चिमनी के ऊपर हथियारों की एक शानदार ट्रॉफी रखी थी, जिसमें से एक का इस्तेमाल उस रात को किया गया था। खिड़की के पास एक बड़ा ही शानदार लिखने वाला डेस्क था और अपार्टमेंट का हर विवरण, हर चित्र और हर चीज़ इस बात की तरफ़ इशारा कर रहे थे कि उसके मालिक का टेस्ट बहुत ही एलिगेंट था। लेस्ट्रेड ने होम्स से पूछा, तुमने पेरिस वाली खबर देखी? होम्स ने हाँ में सिर हिलाया। लेस्ट्रेड ने उत्साह से अपनी बात जारी रखते हुए कहा, ऐसा लगता है कि हमारे फ्रेंच दोस्तों ने इस बार सही निशाना लगाया है। इसमें कोई शक नहीं कि जैसा वो कहते हैं, वैसा ही हुआ होगा। औरत बिना अपने पति को बताए यहाँ आई। उसने दरवाज़ा खटखटाया। पति ने उसे अंदर आने दिया, क्योंकि गली में उसे कोई देख सकता था। औरत ने उसे बताया कि कैसे उसने उसका पता लगाया था। उसे फटकार लगाई, झगड़ा बढ़ता गया और फिर पत्नी ने गुस्से में खंजर निकाल लिया और एक झटके में कहानी खत्म। हालाँकि ये सब एक पल में तो नहीं हुआ होगा, ये सारी कुर्सियाँ इधर उधर बिखरी हुई थी और एक तो उसके हाथ में थी जैसे कि उसने उससे बचने की कोशिश की हो। सब कुछ शीशे की तरह साफ़ है। होम्स की भौहों पर बल पड़ गए। अगर सब कुछ इतना साफ़ है तो तुमने मुझे क्यों बुलवाया है? हाँ, वो दरअसल एक छोटी सी बात है, बहुत ही मामूली सी, लेकिन उस तरह की जैसी चीज़ों में आप रुचि लेते हैं, जिसे आप अजीब कह सकते हैं। वैसे मुख्य बातों से इसका कोई लेना देना नहीं है। और वो बात क्या है? होम्स ने पूछा।
आप तो जानते ही हैं, इस तरह के अपराध के बाद हम इस बात के लिए बहुत सावधान रहते हैं कि सारी चीज़ें उसी हालत में रहें जैसी वो अपराध के समय पर थीं, और इसीलिए यहाँ से किसी भी चीज़ को हटाया नहीं गया है। पूरा समय दिन और रात यहाँ पर एक अधिकारी मौजूद रहता है। आज सुबह जब उस आदमी को दफना दिया गया और जाँच पड़ताल खत्म हो गई तो हमने सोचा कि हम यहाँ इस कमरे में थोड़ी साफ़ सफ़ाई कर सकते हैं। इस कालीन को देखिए, ये नीचे से फर्श पर चिपकाया हुआ नहीं है, सिर्फ़ इसे वहाँ रख दिया गया है। जब हमने इसे उठाया तो पता है हमें क्या मिला? क्या मिला? होम्स का चेहरा चिंता से तनावग्रस्त हो गया। मुझे पूरा यकीन है मिस्टर होम्स कि आप सौ सालों में भी अनुमान नहीं लगा सकते कि हमें इसके नीचे क्या मिला। आपको कालीन पर वो खून का दाग दिखाई दे रहा है। तो ज़ाहिर है कि इसके नीचे के फर्श ने भी काफ़ी खून सोख लिया होगा, है कि नहीं? हाँ, ऐसा तो होना ही चाहिए, होम्स ने कहा। लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि नीचे लकड़ी के काम पर कोई भी दाग नहीं है। कोई भी दाग नहीं है? ऐसा कैसे हो सकता है? दाग तो वहाँ ज़रूर होना चाहिए, होम्स ने कहा। वही तो, लेकिन तथ्य यही है कि वहाँ पर दाग नहीं है। इतना कहकर उसने कालीन का कोना अपने हाथ में लिया और उसे पलटते हुए हमें दिखाया कि वाकई वैसा ही था जैसा वो कह रहा था। होम्स ने कालीन के निचले हिस्से को ध्यान से देखते हुए कहा, लेकिन कालीन के नीचे की तरफ़ तो ठीक ऊपर जैसा दाग मौजूद है तो उसकी छाप फर्श पर भी ज़रूर छोड़ी गई होनी चाहिए थी। लेस्ट्रेड ने मुस्कुराते हुए कहा, बिल्कुल सही कहा आपने, और अब मैं आपको बताता हूँ कि ऐसा क्यों है। यहाँ पर एक दूसरा दाग है, लेकिन ये पहले वाले के साथ मेल नहीं खाता है। आप खुद ही देखिए। इतना कहते हुए उसने कालीन के दूसरे हिस्से को पलट दिया और वहाँ पर पुराने जमाने के फर्श के चौकोर सफ़ेद हिस्से पर एक बड़ा लाल रंग का दाग था। आपको इससे क्या समझ में आया, मिस्टर होम्स? ये तो काफ़ी आसान है, लेस्ट्रेड। दोनों दाग मेल खाते हैं, लेकिन कालीन को अपनी जगह से हिलाया गया है। चूँकि ये फर्श पर चिपकाया हुआ नहीं था, इसलिए इस काम को बड़ी ही आसानी से कोई भी कर सकता था। इस बार लेस्ट्रेड ने थोड़ा गंभीर स्वर में कहा, देखिए मिस्टर होम्स, पुलिस को ये समझने के लिए आपको बुलाने की ज़रूरत नहीं थी कि कालीन को अपनी जगह से खिसकाया गया है। ये बात तो कोई बच्चा भी सोच सकता है, क्योंकि अगर आप इसे इस तरह से बिछाते हैं तो ये दोनों दाग ठीक एक दूसरे के ऊपर आते हैं। मैं तो बस ये जानना चाह रहा था कि कालीन को यहाँ से किसने और क्यों हिलाया। होम्स के कठोर चेहरे से मैं साफ़ साफ़ देख पा रहा था कि वो आंतरिक उत्तेजना से काँप रहा था।
उसने कहा, यहाँ देखो लेस्ट्रेड, क्या वो कांस्टेबल पूरा टाइम इस जगह का इंचार्ज रहा है? हाँ, रहा है। तो ठीक है, मेरी सलाह मानो और सावधानी पूर्वक उसकी जांच करो। हमारे सामने ऐसा मत करना। हम यहीं पर इंतजार करते हैं, तुम उसे पीछे के कमरे में लेकर जाओ। अगर तुम अकेले में उससे बात करोगे तो इस बात की ज्यादा संभावना होगी कि वो अपनी गलती या अपराध स्वीकार कर ले। उससे पूछो कि उसने लोगों को अंदर घुसने देने और उनको इस कमरे में अकेला छोड़ने की हिम्मत की तो की कैसे। उससे ये मत कहना कि क्या उसने ऐसा किया है। ये बात मानकर चलना कि उसने ऐसा किया ही है। उसे ये कहना कि तुम इस बात को जानते हो कि यहाँ कोई आया था, उस पर दबाव बनाना और उसे कहना कि अपनी गलती को मान लेना ही उसके लिए माफी पाने का एकमात्र तरीका है। अब जल्दी जाओ और ठीक वही करो जो मैंने तुमसे कहा है। लेस्ट्रेड गुस्से से चिल्लाया, जीसस की कसम, अगर वो जानता है तो मैं इस बात को उससे उगलवा कर रहूंगा। इतना कहकर वो तेजी से हॉल से निकल गया और कुछ पल बाद ही पीछे के कमरे से उसके चिल्लाने की आवाजें आने लगीं। और इधर होम्स के ऊपर तो जैसे कोई दौरा सा पड़ गया था। वो पागलों की तरह कालीन के नीचे के फर्श पर झपट पड़ा और कालीन को एक तरफ फेंक कर एक ही पल में वो अपने हाथों और घुटनों के बल चलते हुए नीचे लकड़ी के हर टुकड़े को ठकठकाने लगा। एक टुकड़े में से अलग तरह की आवाज आई और उसने अपने नाखूनों को उसके किनारे में फंसाकर ऊपर की तरफ खींचा। वो जगह एक बॉक्स के ढक्कन की तरह खुल गई। होम्स ने जल्दी से अपना हाथ उसमें डाला और क्रोध और निराशा के झोंके के साथ उसे बाहर निकाला। उसके अंदर कुछ भी नहीं था। जल्दी करो वॉटसन, जल्दी, इसे फिर से ठीक करना होगा। हम दोनों ने बड़ी ही फुर्ती से लकड़ी के उस ढक्कन को वापस ढक दिया और कालीन को वापस सीधा खींच ही रहे थे कि हमें लेस्ट्रेड के कदमों की आवाज सुनाई दी। अंदर आने पर उसने देखा कि होम्स मेंटल पीस के सहारे सुस्ती से झुका खड़ा हुआ था और जम्हाई ले रहा था। कांस्टेबल ने जुर्म कबूल कर लिया है मिस्टर होम्स, उसने आकर हमें सूचना दी। इधर आओ मैकफरसन, इन लोगों को भी अपनी गलती के बारे में बताओ। सिपाही कमरे में आकर एक कुर्सी पर बैठ गया और बोला, मैं कोई नुकसान नहीं करना चाहता था सर। कल एक युवती यहां पर आई थी, उसे कहीं और जाना था, लेकिन वो गलत पते पर यहां आ गई थी। फिर हम दोनों बात करने लगे। जब आप पूरे दिन अकेले ड्यूटी पर होते हैं तो आपको अकेलापन तो महसूस होने ही लगता है। अच्छा, फिर क्या हुआ? होम्स ने पूछा। दरअसल वो लड़की देखना चाहती थी कि अपराध कहाँ पर किया गया था। उसने मुझे कहा कि उसने इसके बारे में अखबारों में पढ़ा था। वो एक बहुत ही सम्मानित और अच्छी तरह से बोलने वाली युवती थी, काफी अच्छे घर की लगती थी और उसे एक झलक वो कमरा दिखा देने में मुझे कोई बुराई नजर नहीं आई सर।
वो कमरे के अंदर गई और जब उसने कालीन पर वो खून का निशान देखा तो वो नीचे फर्श पर गिर पड़ी और ऐसा लगा मानो वो बेहोश हो गई हो। मैं पीछे की तरफ दौड़ा और पानी लाया, लेकिन पानी से वो होश में नहीं आई। फिर मैं ब्रांडी लेने के लिए दूसरे कमरे में गया और जब तक मैं ब्रांडी लेकर वापस आया तब तक लड़की वहां से जा चुकी थी। मैं समझ गया कि वो बेचारी अपने आप से शर्मिंदा थी और उसमें मेरा सामना करने की हिम्मत नहीं थी, इसीलिए वो चुपचाप वहां से चली गई। ये कालीन अपनी जगह से कैसे हिला? होम्स ने पूछा। जी, जब मैं वापस आया तो वो थोड़ा अस्त व्यस्त सा हो गया था। दरअसल लड़की कालीन के ऊपर ही गिरी थी और क्योंकि फर्श बहुत ही चिकना है तो ये नेचुरल था कि कालीन अपनी जगह से हिल गया। वो फर्श पर चिपकाया गया तो था नहीं, इसलिए मैंने इसे बाद में सीधा कर दिया था। क्या वो औरत यहाँ सिर्फ एक ही बार आई थी कांस्टेबल? होम्स ने पूछा। जी हाँ सर, सिर्फ एक ही बार। वो कौन थी? जी, मुझे नाम तो नहीं पता सर। दरअसल उसने टाइपराइटिंग के बारे में कोई विज्ञापन पढ़ा था जिसका जवाब देने के लिए वो आई थी और गलती से गलत घर में आ गई। वो बहुत ही भली और शरीफ लड़की थी सर। क्या वो लंबी थी और बहुत खूबसूरत? जी हाँ सर, वो काफ़ी खूबसूरत थी। उसने कैसे कपड़े पहने थे? जी, एक लंबा चोगा जैसा पहना हुआ था। उस समय टाइम क्या हुआ था? जी, बस शाम हो रही थी। जब मैं ब्रांडी लेकर वापस आया तो लैंप जलाए जा रहे थे। ठीक है, होम्स ने कहा। चलो वॉटसन, मुझे लगता है कि हमारे पास एक और महत्वपूर्ण काम है। जब हम घर से बाहर निकले तो लेस्ट्रेड उसी कमरे में मौजूद था, जबकि सिपाही ने हमें बाहर निकालने के लिए दरवाज़ा खोला। हम बाहर की तरफ चल दिए कि तभी होम्स वापस मुड़ा और उसने अपने हाथ में पकड़ी एक छोटी सी चीज कांस्टेबल की तरफ कर दी। कांस्टेबल ने उस चीज को गौर से देखा और फिर वो हैरानी के साथ चिल्लाया, ये आपके पास कैसे? होम्स ने अपने होठों पर उंगली रखकर उसे चुप रहने का इशारा किया, अपने हाथ वाली चीज को अपने जेब में डाला और जैसे ही हम मुख्य सड़क पर पहुंचे उस पर जैसे हंसी का दौरा ही पड़ गया। बहुत बढ़िया वॉटसन, बहुत बढ़िया। अब हम आखिरी बात पर से भी पर्दा उठाने वाले हैं। तुम्हें ये सुनकर बड़ी ही राहत मिलेगी माय डियर वॉटसन कि अब कोई युद्ध नहीं होगा और ट्रिलॉनी होप को अपने शानदार कैरियर में किसी बदनामी का सामना नहीं करना पड़ेगा। उस अविवेकी विदेशी शासक को अपने अविवेक के लिए कोई सजा नहीं मिलेगी और प्राइम मिनिस्टर के सामने और कोई मुश्किल नहीं होगी। और अगर हम थोड़ी सी होशियारी से काम लेंगे तो किसी का भी कोई नुकसान नहीं होगा। मेरा मन अपने दोस्त के लिए प्रशंसा से भर गया। क्या तुमने केस को हल कर लिया होम्स?
नहीं वॉटसन, कुछ बिंदु अभी भी ऐसे हैं जो अंधेरे में हैं, लेकिन हमारे पास इतना मसाला ज़रूर है कि अगर हम आगे कुछ नहीं कर पाते हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ हमारी अपनी गलती होगी। अब हम सीधे व्हाइट हॉल टेरेस जाएँगे और पूरे केस को सामने लेकर आएँगे। जब हम सचिव के घर पहुँचे तो sherlock holmes ने लेडी हिल्डा ट्रिलॉनी होप से मिलने की इच्छा जताई। हमें एक कमरे में बिठा दिया गया। कुछ पल बाद लेडी वहाँ पर आई और गुस्से से तमतमाई आवाज में बोली, मिस्टर होम्स, आपकी ये हरकत बहुत ही खराब और अनैतिक है। मैंने आपसे कहा था कि मेरी और आपकी मुलाकात को गुप्त रहना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि मेरे पति को ये लगे कि मैं उनके मामलों में दखल दे रही हूँ और उसके बावजूद आप यहाँ आकर मुझे मुसीबत में डाल रहे हैं और ये दिखा रहे हैं कि हम एक दूसरे को जानते हैं। देखिए मैम, मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। मुझे उस बहुत ही महत्वपूर्ण कागज को वापस पाने के लिए फीस दी गई है और इसीलिए मैं आपसे ये कहने आया हूँ कि उसे मेरे हाथों में सौंपने की कृपा करें। औरत अपने पैरों पर उछल पड़ी। उसके खूबसूरत चेहरे से सारा रंग एक पल में ही उड़ गया। एक पल के लिए मुझे ऐसा लगा मानो वो बेहोश हो जाएगी, लेकिन ये हैरानी की बात थी कि सिर्फ दो पल बाद ही वो उस सदमे से उबर गई और अपने चेहरे पर ऐसे भाव ले आई मानो हमारी बात सुनकर बड़ी ही हैरान और क्रोधित हो। आप मेरा अपमान कर रहे हैं मिस्टर होम्स। देखिए मैम, अब ये नाटक करना बेकार है। वो चिट्ठी मुझे दे दीजिए। लेडी ने घंटी बजाने के लिए हाथ आगे बढ़ाया और कहा, मेरा बटलर तुम्हें बाहर का रास्ता दिखाएगा। ना ना ना, ऐसी गलती भूलकर भी मत कीजिएगा लेडी होप। अगर आपने ऐसा किया तो इस स्कैंडल से आपको और आपके पति को बचाने की मेरी सारी कोशिशें बेकार हो जाएँगी। आप चिट्ठी मुझे दे दीजिए और सब ठीक हो जाएगा। अगर आप मेरे साथ मिलकर काम करेंगी तो मैं सब कुछ ठीक से अरेंज कर सकता हूं, लेकिन अगर आप मेरे खिलाफ काम करेंगी तो मुझे आपको बेनकाब करना ही होगा। आप मुझे डराने की कोशिश कर रहे हैं मिस्टर होम्स। किसी औरत के घर आना और उसे धमकाना क्या मर्दों वाली बात है? आपने कहा कि आप कुछ जानते हैं। क्या जानते हैं आप? पहले आप कुर्सी पर बैठ जाइए मैम, क्योंकि मेरी बात सुनने के बाद अगर आप गिरेंगी तो आपको चोट लग सकती है। मैं आपको पांच मिनट का टाइम देती हूं मिस्टर होम्स। उसकी जरूरत नहीं है मैम, मेरे लिए एक मिनट ही काफी है। मैं जानता हूं कि आप एडवर्डो लूकास के घर गई थी। आपने उसे वो पत्र दिया। कल रात आप फिर से वहां गईं और जिस तरह से आपने कालीन के नीचे से उस पत्र को निकाला, मैं वो सब कुछ जानता हूं।
अब लेडी के चेहरे पर पूरी तरह मुर्दनी छा गई और उसकी जबान को जैसे लकवा मार गया। कुछ पल चुप रहने के बाद वो आखिर चिल्लाई, आप पागल हैं मिस्टर होम्स, पागल। होम्स ने अपनी जेब से गत्ते का एक छोटा सा टुकड़ा निकाला। ये एक चित्र से काटा गया एक औरत का चेहरा था। मैं इसे अपनी जेब में रखकर घूम रहा हूँ क्योंकि मुझे लगा था कि ये उपयोगी हो सकता है और उस पुलिस वाले ने इसकी पहचान कर ली है। अब लेडी हिल्डा के पास कहने के लिए कुछ नहीं था। वो अपनी कुर्सी पर लुढ़क गई। जल्दी कीजिए लेडी हिल्डा, आपके पास वो पत्र है, मामले को अभी भी सुलझाया जा सकता है। मैं आपके लिए कोई परेशानी पैदा करना नहीं चाहता हूँ। अगर वो खोया हुआ पत्र मैं आपके पति को लौटा देता हूँ तो मेरा काम वहीं पर खत्म हो जाता है। इसलिए मेरी सलाह मानिए और मेरे साथ खुलकर बात कीजिए। ये वो आखिरी मौका है जो आपको मिल रहा है। मैं ये देखकर हैरान था कि इतना कुछ होने के बाद भी अभी भी लेडी हार मानने के लिए तैयार नहीं थी। हालाँकि उसके चेहरे पर हार के लक्षण साफ नजर आ रहे थे, लेकिन जबान से उसने कहा, देखिए मिस्टर होम्स, मुझे लगता है कि आप किसी भ्रम में हैं। अब होम्स अपनी कुर्सी से खड़ा हो गया और बोला, मुझे आपके लिए बहुत अफसोस है लेडी हिल्डा। मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन मैं देख रहा हूं कि वो सब बेकार है। इतना कहकर उसने घंटी बजा दी और बटलर कमरे में आया। क्या मिस्टर ट्रिलॉनी होप घर पर हैं? होम्स ने पूछा। जी, वो पौने एक बजे घर पर आएंगे। होम्स ने अपनी घड़ी की तरफ देखा और कहा, अभी साढ़े बारह हुए हैं, उनके आने में पंद्रह मिनट बाकी हैं। ठीक है, मैं उनका इंतजार करता हूं। बटलर कमरे से बाहर निकला ही था कि लेडी हिल्डा होम्स के पैरों पर आकर गिर पड़ी। उसके हाथ फैले हुए थे, उसका सुंदर चेहरा ऊपर उठा हुआ था जो पूरी तरह आंसुओं से भीगा हुआ था। मुझे बख्श दीजिए मिस्टर होम्स, मुझे छोड़ दीजिए, उसने याचना भरे स्वर में विनती की। प्लीज भगवान के लिए उसे कुछ मत बताना। मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ। मैं उसके जीवन पर कोई बुरी छाया नहीं देख सकती। मैं जानती हूँ कि ये उसके दिल को बुरी तरह से तोड़ देगा। होम्स ने उसके कंधे पकड़कर उसे ऊपर उठाया और कहा, ये बहुत अच्छी बात है मैम कि आप आखिरी पल में भी अपने होश में आ गई हैं। हमारे पास बेकार करने के लिए समय बिल्कुल नहीं है। जल्दी मुझे बताइए कि वो चिट्ठी कहाँ है। लेडी एक राइटिंग डेस्क के पास गई और उसने उसमें से एक लंबा नीला लिफाफा निकाला। ये यहाँ पर है मिस्टर होम्स। हम इसे वापस कैसे कर सकते हैं? होम्स बड़बड़ाया। हमें जल्दी से कोई तरीका सोचना होगा। अच्छा, वो डिस्पैच बॉक्स कहाँ है?
जी, मेरे बेडरूम में है। बहुत बढ़िया, उसे जल्दी से यहाँ लेकर आइए। दो पल बाद ही लाल रंग का बक्सा हाथ में लिए लेडी वहाँ पर आई। आपने पहले इसे कैसे खोला था? क्या आपके पास डुप्लीकेट चाबी है? जी हाँ। ठीक है, तो खोलिए इसे। लेडी ने एक छोटी सी चाबी निकाली और बॉक्स को खोल दिया। उसमें ऊपर तक कागजात भरे हुए थे। होम्स ने किसी दूसरे दस्तावेज के पन्नों के बीच नीले लिफाफे को गहराई में दबा दिया और बॉक्स को बंद करके वापस बेडरूम में रखवा दिया गया। अब हमारा काम हो गया है लेडी हिल्डा। अभी भी हमारे पास दस मिनट बाकी हैं। मैं आपको बचाने के लिए इतना कुछ कर रहा हूँ, तो बदले में ये उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे सारी बात खुलकर बताएँगी। जी हाँ मिस्टर होम्स, मैं आपको सब कुछ बता दूँगी। पूरे लंदन में कोई भी औरत अपने पति को इतना प्यार नहीं करती है जितना मैं अपने पति को करती हूँ। लेकिन उसके बाद भी अगर उसे ये पता चल जाए कि मुझे ऐसा काम करने के लिए मजबूर होना पड़ा, तो वो मुझे कभी माफ नहीं करेगा। उसका अपना सम्मान इतना ऊंचा है कि वो उसे कभी भूल नहीं सकता और ना ही उस पर चोट पहुंचाने की किसी की भी गलती को कभी माफ कर सकता है। ये मेरा एक पत्र था मिस्टर होम्स, मेरी शादी से पहले लिखा गया एक बेवकूफ़ी भरा पत्र, एक आवेगी प्यार करने वाली लड़की का पत्र। मेरा इरादा किसी को कोई नुकसान पहुंचाने का नहीं था, लेकिन फिर भी अगर वो उस पत्र को देख लेता तो इसे आपराधिक ही मानता। अगर उसने वो पत्र पढ़ लिया होता तो उसका आत्मविश्वास हमेशा के लिए नष्ट हो जाता। इसे लिखे हुए मुझे कई साल हो चुके हैं और मुझे लगा था कि वो सारा मामला भुला दिया गया है, लेकिन फिर एक दिन इस आदमी लूकास ने मुझसे संपर्क किया और मुझसे कहा कि वो पत्र उसके पास था और वो इसे मेरे पति को भेज देगा। मैंने उससे दया की याचना की। उसने कहा कि वो मेरा पत्र मुझे वापस कर देगा अगर मैं उसके लिए एक खास दस्तावेज लेकर आऊं। उसने मुझे बताया कि वो दस्तावेज मेरे पति के डिस्पैच बॉक्स में था। उनके ऑफिस में कुछ जासूस थे जिन्होंने लूकास को उस चिट्ठी के बारे में बताया था। उसने मुझे आश्वासन दिया कि मेरे पति को इससे कोई नुकसान नहीं होगा। अब आप अपने आप को मेरी हालत में रखकर देखिए मिस्टर होम्स, ऐसी हालत में मैं भला और क्या कर सकती थी। आप अपने पति को अपने विश्वास में ले सकती थीं, और क्या, होम्स ने कहा। मैं ऐसा नहीं कर सकती थी मिस्टर होम्स, बिल्कुल नहीं कर सकती थी। मुझे सब कुछ बर्बाद होता हुआ दिखाई दे रहा था। दूसरी तरफ मेरे पति का कागज लेना भी मुझे भयानक लग रहा था, लेकिन राजनीतिक मामलों के परिणामों को मैं ठीक से समझ नहीं पाई, जबकि प्यार और विश्वास के मामले में वो मेरे लिए बहुत ही स्पष्ट थे। इसलिए मैंने वही किया जो मुझे ठीक लगा। मैंने उनकी चाबी की छाप ली। इस आदमी लूकास ने मुझे उसकी डुप्लीकेट चाबी बनवा कर दी। मैंने अपने पति का डिस्पैच बॉक्स खोला, उसमें से चिट्ठी निकाली और उसे गोडोल्फिन स्ट्रीट तक पहुंचा दिया। वहां पर क्या हुआ था मैम?
मैं तय समय पर वहां पहुंच गई और मैंने दरवाज़ा खटखटाया। लूकास ने दरवाज़ा खोला। मैं उसके पीछे पीछे उसके कमरे में गई और अपने पीछे हॉल का दरवाज़ा मैंने खुला छोड़ दिया था, क्योंकि मुझे उस आदमी के साथ अकेले रहने में डर लग रहा था। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मैं अंदर घुस रही थी तो वहां बाहर एक औरत खड़ी थी। जल्दी ही हमारा काम पूरा हो गया। उसकी मेज पर मेरा पत्र था। मैंने उसे दस्तावेज सौंप दिया और उसने पत्र मुझे लौटा दिया। ठीक उसी समय दरवाजे पर आहट हुई। लूकास ने जल्दी से कालीन को अपनी जगह से उठाया, दस्तावेज को वहां किसी छिपाने की जगह में डाल दिया और उसे वापस ढक दिया। उसके बाद जो हुआ वो किसी डरावने सपने जैसा था। मुझे एक औरत का भयानक चेहरा दिखाई दिया और एक कलेजे को चीर देने वाली आवाज जो फ्रेंच में चिल्ला रही थी, मेरा इंतजार बेकार नहीं गया, आखिर में मैंने तुम्हें उसके साथ देख ही लिया। और फिर दोनों के बीच एक भयानक लड़ाई शुरू हो गई। मैंने उसे हाथ में कुर्सी पकड़े देखा। औरत के हाथ में एक चाकू चमक रहा था। मैं तेजी से वहां से भागी और सीधे घर आकर ही मैंने दम लिया और अगली सुबह अखबार में मैंने वहां पर जो हुआ था उसके बारे में पढ़ा। उस रात मैं खुश थी क्योंकि मेरे पास मेरा पत्र था और मुझे अभी तक ये नहीं पता था कि जो कागज मैं उसे देकर आई हूं उसका क्या परिणाम हो सकता है। अगली सुबह अपने पति की हालत को देखकर मुझे एहसास हुआ कि मैंने एक मुसीबत से निकलकर दूसरी को न्योता दे दिया है। कागज खो जाने पर मेरे पति की जो तकलीफ थी वो सीधी मेरे दिल में उतर गई। उस पल मैं चाहती थी कि अपने पति के पैरों में गिरकर उन्हें सारी बात बता दूं कि मैंने क्या किया है, लेकिन मैं इस बात की हिम्मत नहीं जुटा पाई। मैं उस सुबह आपके पास सिर्फ इसीलिए आई थी कि मैंने जो किया है उसके नतीजों को ठीक से समझ सकूं। और जब आपकी बातों से मुझे ये समझ में आ गया कि उसके बहुत ही भयानक परिणाम होने वाले थे, तो मेरा दिमाग अपने पति का वो कागज वापस पाने के विचार में लग गया। मैंने सारी बातों पर विचार किया। उस कागज को अभी भी वहीं पर होना चाहिए था जहां लुकास ने इसे छिपाया था, क्योंकि और किसी को भी उस पत्र के वहां होने के बारे में कुछ पता नहीं था। अगर वो औरत वहां ना आई होती तो मुझे भी नहीं पता होता कि उसने वो पत्र कहाँ छिपाया था। लेकिन अब सवाल ये था कि मैं उस कमरे में जाऊं कैसे। दो दिन तक मैं वहां की निगरानी करती रही, लेकिन मुझे कभी भी दरवाज़ा खुला हुआ नहीं मिला। कल रात मैंने आखिरी कोशिश की। मैंने क्या किया और मैं उसमें कैसे सफल हुई, ये बात आप पहले ही जान चुके हैं। मैं अपने साथ वो पत्र वहां से वापस ले आई और इसे नष्ट करने के बारे में मैंने सोचा, क्योंकि अपने पति के सामने अपना अपराध स्वीकार किए बिना उसे वापस करने का मुझे कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था।
इससे पहले कि वो आगे कुछ और कहती, हमें सीढ़ियों पर कदमों की आहट सुनाई दी। मिस्टर होप अंदर दाखिल हुए और बड़े ही उत्साहित स्वर में बोले, क्या कोई खबर मिली मिस्टर होम्स? जी हाँ, मुझे कुछ उम्मीद बंधी है। सचिव का चेहरा चमकने लगा। भगवान का लाख लाख शुक्र है। प्रधानमंत्री भी मेरे साथ लंच करने आ रहे हैं। प्लीज़ जल्दी बताइए मिस्टर होम्स कि आपके पास क्या खबर है। जब प्रधानमंत्री कमरे में दाखिल हुए तो हालाँकि ऊपर से उनका व्यवहार शांत था, लेकिन फिर भी मैं उनके अंदर की बेचैनी को साफ साफ महसूस कर सकता था। आपके पास रिपोर्ट करने के लिए कुछ है मिस्टर होम्स? उन्होंने पूछा। अभी तक तो पूरी तरह से नेगेटिव, मेरे दोस्त ने जवाब दिया। मैंने हर बिंदु पर पूछताछ की है कि ये कहाँ पर हो सकता है और मुझे यकीन है कि ये हमारे लिए कोई खतरा पैदा नहीं करने वाला है। प्रधानमंत्री के चेहरे पर कुछ निराशा छा गई। लेकिन इतना काफ़ी नहीं है मिस्टर होम्स। हम हमेशा के लिए ऐसे ज्वालामुखी पर बैठे नहीं रह सकते। हमारे पास कोई पक्की खबर होनी चाहिए। जी, मुझे इसे पाने की पूरी उम्मीद है सर, और इसीलिए मैं यहाँ पर आया हूँ। जितना ज़्यादा मैं इस मामले के बारे में सोचता हूँ, उतना ही मुझे यकीन होता जाता है कि वो चिट्ठी इस घर से बाहर कभी गई ही नहीं है। ये आप क्या कह रहे हैं मिस्टर होम्स? सचिव और प्रधानमंत्री ने एक साथ पूछा। जी, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, होम्स ने कहा। अगर ऐसा होता तो निश्चित रूप से ये अब तक पब्लिक के सामने आ गया होता, और इसीलिए मुझे इस बात पर पूरा यकीन है कि किसी ने इसे लिया ही नहीं है। तो फिर वो डिस्पैच बॉक्स से गायब कैसे हो गया? असल में मुझे तो इस बात पर भी यकीन नहीं है कि वो कभी डिस्पैच बॉक्स से गायब हुआ भी है। मिस्टर होम्स, ये मज़ाक करने का टाइम नहीं है। मैंने अच्छी तरह से देखा था कि वो उस समय डिस्पैच बॉक्स में नहीं था। मिस्टर होप ने कहा, क्या आपने मंगलवार की सुबह के बाद से बॉक्स को दोबारा से चेक किया है? जी नहीं, उसकी कोई ज़रूरत ही नहीं थी। हो सकता है उस वक्त आपको गलती से यह नज़र ना आया हो। असंभव, ऐसा नहीं हो सकता, होप ने कड़े स्वर में कहा। लेकिन मैं इस बारे में पूरी तरह से आश्वस्त नहीं हूँ। मैं जानता हूँ कि कई बार ऐसी बातें हो जाती हैं। मेरे ख्याल से ऐसा हो सकता है कि ये दूसरे कागजातों के साथ मिक्स हो गया हो। मैंने उसे सबसे ऊपर रखा था, मिस्टर होप ने कहा। हो सकता है किसी ने बॉक्स को हिलाया हो और वो नीचे चला गया हो।
अरे नहीं नहीं, मैंने सब कुछ बाहर निकाल कर देखा था। हमें इस बात पर बहस करने की इतनी जरूरत नहीं है। ये बात तो बड़ी ही आसानी से तय की जा सकती है। आप डिस्पैच बॉक्स को यहाँ मंगाइए और हम एक बार फिर से उसे चेक कर लेते हैं, प्रधानमंत्री ने कहा। सचिव ने घंटी बजाई। नौकर के आने पर उसने आदेश दिया, जैकब, मेरे डिस्पैच बॉक्स को यहाँ लेकर आओ। हालाँकि ये पूरी तरह से समय की बर्बादी है, लेकिन फिर भी अगर आप इतना जोर देते हैं तो देखने में कोई हर्ज नहीं। कुछ ही पल बाद डिस्पैच बॉक्स हमारे बीच था। इसकी चाबी हमेशा मेरी घड़ी की चेन में मेरे पास रहती है। ये देखिए, मैं आपको खोलकर दिखाता हूँ। होप ने चाबी से बॉक्स को खोला और सारे कागजातों को बाहर निकाला। ये देखिए, ये हैं सारे कागज। ये लॉर्ड मैरो का पत्र, सर चार्ल्स हार्डी की रिपोर्ट, बेलग्रेड का मेमोरेंडम, रूसो जर्मन अनाज टैक्स का नोट, ये मैड्रिड से पत्र, ये लॉर्ड फ्लावर्स का नोट, और ये ये क्या है? लॉर्ड बेलिंगर? प्रधानमंत्री ने उसके हाथ से वो नीला लिफाफा छीन लिया। अरे हाँ, ये तो वही है और ये बिल्कुल ठीक ठाक है। बधाई हो होप। हे भगवान, ये कैसा चमत्कार है। आपको धन्यवाद मिस्टर होम्स, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे दिल से कितना बड़ा बोझ उतर गया। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? ये असंभव है। आप जादूगर हैं मिस्टर होम्स, आपको कैसे पता चला कि ये यहाँ पर है? वो इसलिए मिस्टर होप कि मुझे पता था कि ये और कहीं पर नहीं था। मुझे अभी भी अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हो रहा। इतना कहकर होप बेतहाशा दरवाजे की तरफ भागा। मेरी पत्नी कहाँ है? मुझे उसे बताना होगा कि सब ठीक है। हिल्डा, हिल्डा! प्रधानमंत्री ने चमकती आँखों से होम्स की तरफ देखा और मुस्कुराते हुए बोले, जो दिखाई दे रहा है असल में उसके आगे कुछ और भी है मिस्टर होम्स। मुझे ये बात बताओ कि ये चिट्ठी डिब्बे में वापस आई कैसे? होम्स ने उन गहरी आँखों की चमक से मुस्कुराते हुए मुंह मोड़ लिया। फिर उसने कहा, हमारे पास भी कुछ डिप्लोमेटिक राज होते हैं सर, जिन्हें बताना हमारे धंधे के उसूलों के खिलाफ है। और फिर अपना हैट उठाकर वो दरवाजे की तरफ मुड़ गया। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।